हेलो दोस्तों, एक बार फिर आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल airforce exam paper में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे एयरफोर्स बाय ग्रुप के लिए रागा के मॉक टेस्ट को, जिसमें आपके लिए 30 क्वेश्चंस रखे गए हैं और आप लोगों को वीडियो को लास्ट में कमेंट बॉक्स में बताना है कि आज आपने कितना स्कोर कर लिया है। और दोस्तों अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। अगर दोस्तों आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक लिखा हुआ है, एमपी जिस प्रकार संबंधित है के एन से, उसी प्रकार डी जी संबंधित है किससे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर लिख लेना है एम पी और ये संबंधित किससे है, ए के और एन से। तो आपको यहाँ पर देखना है एम से के पर जाएंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पर एम होता है तेरह पर, के होता है ग्यारह पर, तो इसका मतलब यहाँ पर माइनस का दो कर दिया गया है। इसके आगे देखेंगे, देखिए पी से आए हम लोग एन पर, तो पी कितने पर होता है, पी होता है सोलह पर, एन होता है चौदह पर, तो यहाँ पर भी माइनस का दो कर दिया गया है। तो आपको यहाँ पर दिख रहा है प्रत्येक में माइनस का दो किया गया है। आपको यहाँ पर नोट कर लेना है के और एन। अब दोस्तों आपको करना क्या यहाँ पर है, यहाँ पर भी आपको के एन नहीं लिखना है, आपको यहाँ पर नोट करना है ये वाला डी जी, ठीक है, डी और जी, और इसमें भी माइनस का दो आपको सब में कर देना है। तो देखिए डी से दो जाएंगे तो आएगा बी और जी से दो गए तो आएगा ई, ठीक है। तो आपके लिए यहाँ पर करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर डी वाला, जहाँ पर आपको दिख रहा है यहाँ पर बी ई, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी इसके लिए राइट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों देखिएगा आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कौन सी आकृति हॉकी खिलाड़ियों, रबर वालों और कवियों के बीच संबंध निरूपित करती है। तो देखिएगा यहाँ पर इसके लिए दोस्तों यहाँ पर करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर डी वाला, क्योंकि देखिए ये मान लीजिए ये है हॉकी खिलाड़ी और ये है कवि, दोनों क्या है, दोनों मैन है, पुरुष, ठीक है। लेकिन ये रबर बाल जो है, बाल है ये, तो ये अलग हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार के आपका आपका ऑप्शन नंबर डी वाला जो है इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों देखिएगा अगला प्रश्न क्या आपके लिए है, लिखा है नंबर तीन में, दी गई उत्तर आकृतियों में उस उत्तर आकृति को चुनिए जिसमें प्रश्न आकृति निहित है। प्रश्न तो देखिएगा दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर देखिए आप लोग पहले तो आप लोग प्रश्न आकृति को देख लीजिएगा, ये वाली आकृति आपको चेक करनी है किसमें है, ठीक है। अब देखिएगा आपको ये वाली आकृति देखिए दोस्तों, पहले वाले में यहाँ पर देखिएगा दिख रही है नहीं दिख रही है, यहाँ पर दिख रही होगी, तो इसके लिए ये वाला ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, समझ गए होंगे आप लोग, ये वाली आकृति आपको यहाँ पर दिख रही है। और दोस्तों इसके साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर भी यही वाली आकृति दिखाई देगी। देखिएगा दोस्तों आप लोग दोनों में आपको ये वाली आकृति मिल रही है। दोस्तों सिर्फ यही है कि इसमें दोनों ऑप्शन में एक करेक्ट जा रहा है, ठीक है। तो हो सकता है मिसप्रिंट यहाँ पर कहीं पर कर दिया गया, मतलब डबल लाइन कर दी गई हो, ठीक है। तो इनमें यहाँ पर दोनों ऑप्शन जो है करेक्ट इसके हो रहे हैं, अगले में यहाँ पर नहीं है, ठीक है। आगे देखिएगा नंबर चार में देखिए क्या लिखा हुआ आपके लिए, तो नंबर चार को यहाँ पर हम लोग पढ़ते हैं, लिखा है निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश में आने वाले क्रम के अनुसार लिखें। जब यहाँ पर दोस्तों क्रम के अनुसार लिखेंगे तो क्या आएगा आपसे ये पूछा गया है यहाँ पर। तो सबसे पहले तो देखिए दोस्तों यहाँ पर सबके देखिए आप लोग यहाँ पर कि B A L, B A L तो सभी में है, और उसके बाद देखिए एल के बाद क्या आपका आएगा ए वाला, ठीक है, एल के बाद ए वाला। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर नंबर एक वाला जो है वो तो होगा नहीं यहाँ पर, ठीक है, तो एक वाला हटा दीजिए, तीन वाला ये तो हटाइए, ठीक है, ये बाद में आएगा, पहले तो इन तीन में बात होगी। तो आप लोग देखिएगा यहाँ पर सी तक तो बिल्कुल एक जैसा है, ठीक है, सी तक बिल्कुल एक जैसा है। सी के बाद क्या आता है, ई आता है, ठीक है, सी के बाद पहले तो ई आएगा, तो ये वाला तो नंबर एक पर हो जाएगा, ठीक है, ये वाला किस पर हो गया, नंबर एक पर। अब बात करेंगे इसके बाद में सी के बाद ई आ गया है, और देखिए यहाँ पर भी ये, फिर इसके बाद देखिएगा, इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दिख रहा होगा यहाँ पर है डी, तो ये नंबर दो पर आ जाएगा, ठीक है, नंबर दो पर आपका ये वाला आ जाएगा। और दोस्तों इसके बाद में आपको यहाँ पर देखना है आई वाला है, ये आएगा नंबर तीन पर। अब बात रह गई B A double L B A double S, तो देखिए दोस्तों ये वाला आपका आएगा चार नंबर पर और ये वाला आएगा आपका पाँच नंबर पर। तो आपका बनेगा यहाँ पर देखिए चार और देखिए दो तीन तीन नहीं पाँच, ठीक है पाँच, फिर एक फिर तीन, इस प्रकार दोस्तों आपका बनेगा चार दो पाँच एक तीन। ऑप्शन दोस्तों इसके लिए सी वाला आपका ऑप्शन राइट ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाला। देखिए इसके बाद में आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नंबर पाँच में क्या रहा है, पुनीत एक स्त्री से कहता है कि तुम्हारे पिताजी की पत्नी की बहन मेरी बुआ है, पुनीत का उस स्त्री से क्या संबंध है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर लिख लेना है, क्या लिखना है, पुनीत, ठीक है, क्या लिखना है, पुनीत। और कहता किससे है, स्त्री से कहता है, तो आपको लिखना है स्त्री। अब क्या कहता है कि तुम्हारे पिताजी, किसके पिताजी, स्त्री के पिताजी, ठीक है, स्त्री के पिताजी की पत्नी, पिता की कौन, पत्नी, और कह रहा है पत्नी की बहन, पत्नी की बहन क्या है, मेरी बुआ है, मेरी मतलब पुनीत की कौन है, पुनीत की बुआ है। अब आप बात को यहाँ पर समझिएगा, क्या कह रहा है कि स्त्री के पिता, पिता की पत्नी, पत्नी की बहन और जो है पुनीत की बुआ है। तो यहाँ पर देखिएगा स्त्री के पिता और ये पिता की जो पत्नी पत्नी इनकी ये पति पत्नी ये लोग हैं, तो इसका मतलब क्या है, स्त्री की ये माँ होगी और उसकी बहन मतलब क्या हो जाएगा, तो स्त्री की ये हो जाएगी मौसी। और पूछा गया है कि पुनीत की बहन है, तो ये मतलब संबंध पूछा गया पुनीत का उस स्त्री से क्या संबंध है, तो मतलब पुनीत का स्त्री से संबंध आपका यहाँ पूछा गया है, तो हो जाएगा चचेरी या ममेरी बहन, ठीक है, चचेरी या ममेरी बहन यहाँ पर होगा, ना तो पोती होगा, ना पुत्री होगा, ना भतीजी होगा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या आपके लिए है, नंबर छः में देखिएगा, एक पंक्ति में पैंतालीस वृक्ष हैं, नींबू का वृक्ष दाएं छोर से बीसवें स्थान पर है, नींबू के वृक्ष का स्थान बाएं छोर से कितना है। एक आपको पंक्ति बनानी है, पैंतालीस वृक्ष हैं तो उसका मतलब टोटल कितने, पैंतालीस लगे हुए हैं यहाँ पर वृक्ष हैं। लिखा है नींबू का वृक्ष दाएं छोर से बीसवें स्थान पर है, दाएं छोर से कहाँ देखिए लेफ्ट इधर होता है, राइट होता है होता है। तो इधर से कितने नंबर पर है, बीस नंबर पर है इधर से। तो पूछा गया है कि इधर से कितने नंबर पर होगा। तो आपको सबसे पहले तो पैंतालीस से बीस को माइनस कर देना है, तो आपका कितना बचेगा पच्चीस, और इसमें प्लस का वन कर देना है तो आपका आएगा कितना आएगा छब्बीस दोस्तों आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए वाला इसके लिए करेक्ट ऑप्शन होगा, यहाँ पर कितना होगा छब्बीस, ऑप्शन ए इसके लिए राइट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर सात, तीन संख्याओं सत्तर और फिर देखिए ये स्टार बना हुआ आपके लिए स्टार सेवन लिखा हुआ है, मतलब यहाँ पर एक अंक आएगा, तथा फाइव स्टार। अब आपको यहाँ पर सोचना है कि स्टार की जगह पर आप क्या रखेंगे, तीन छः चार सात, इनमें से क्या आप यहाँ पर रखेंगे। आपको रखा है कि औसत कितना है, औसत है इसका सत्तावन। तो आपसे पूछा गया है स्टार एक अंक ही है, लिखा है एक ही अंक को निरूपित करता है, तो यह कौन सा अंक होगा। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि औसत बराबर सूत्र होता है पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले पदों का योग का मतलब हुआ सत्तर प्लस का यहाँ लिखेंगे कितना लिख लेंगे, देखिए दोस्तों यहाँ पर लिखेंगे प्लस सत्तर प्लस फिर ये लिखा हुआ है स्टार, स्टार की जगह मान लेंगे एक्स लिख लेंगे तो हो गया एक्स सात और प्लस का यहाँ लिखा है पाँच एक्स, और ये कितना बराबर कितना हुआ सत्तावन। और दोस्तों औसत का मतलब होता है गुणा कर देंगे तीन से, ठीक है, तो इस प्रकार से आपका हो जाएगा। अब कुछ लोग कह रहे होंगे सात एक्स पाँच एक्स को जोड़ लेंगे, लेकिन ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है, ऐसा हमें नहीं करना है। तो हम क्या करेंगे, ये तो हम एक तरफ रखेंगे, हमें इसकी गुणा कर देनी है तीन सत्तर इक्कीस का एक हासिल लगे दो, पाँच तिया पंद्रह दो सत्रह, एक सौ इकहत्तर। इसका मतलब है इन तीनों संख्याओं का योग कितना हो रहा है, एक सौ इकहत्तर हो रहा है। तो सबसे पहले दोस्तों हम ऑप्शन नंबर ए वाले को रख के देखेंगे, यहाँ पर स्टार की जगह पर तीन, तो यहाँ पर हो जाएगा देखिए कितना हो जाएगा सत्तर प्लस के देखिए लिखेंगे तीन सात सैंतीस और प्लस पाँच फिर तीन लिखेंगे, ठीक है, इस प्रकार से होगा। जोड़े कितना हुआ सात तीन दस, दस जीरो कितना हुआ जीरो, तो ये तो हो नहीं सकता क्योंकि लास्ट में आना चाहिए एक, तो पहला तो होगा नहीं, तो ए वाला गलत हो गया है। अब बी वाला रखेंगे छः रखेंगे यहाँ पर, तो छः रखेंगे कितना होगा देखिए सत्तर प्लस लिखेंगे छः सात और प्लस लिखेंगे पाँच छः। अब जोड़े जगह छः सात तेरह, तेरह जीरो तेरह का तीन, मतलब तीन आएगा यहाँ पर, तीन भी नहीं हो सकता है, तो ये भी आपका गलत हो गया है, मतलब क्या नहीं हो सकता, छः नहीं हो सकता है, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया है। अब आप देखेंगे यहाँ पर देखिए रखा है चार, अब चार रखेंगे हो जाएगा सत्तर, फिर होगा सैंतालीस, फिर होगा कितना होगा पाँच और चार, इस प्रकार से सात चार ग्यारह का एक हासिल लगा एक, और जोड़ दीजिएगा पाँच चार नौ एक दस सात सत्रह, आपका एक सौ इकहत्तर निकल के आ चुका है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर जो है इसके लिए करेक्ट होगा सी वाला, ठीक है, जहाँ पर आपके लिए यहाँ पर लिखा हुआ है चार, तो ऑप्शन सी वाला इसके लिए राइट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद देखिएगा सात के बाद आपके लिए क्वेश्चन नंबर आठ देखा यहाँ पर है, पढ़िएगा इसे। क्वेश्चन नंबर आठ को क्या लिखा हुआ है, आठ नंबर, एक बिंदु एम से गोपाल ने दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ किया तथा चालीस मीटर चला, तब वह अपनी बाईं ओर मुड़ा और तीस मीटर चला और वह शंकर के घर पहुंचा। वह अपने मूल बिंदु यम से अब किस दिशा में है और कितने दूरी पर है, आपको यहाँ पर सबसे पहले ये बताना है। तो फिर से पढ़िएगा एक बार, एक बिंदु एम से और क्या हुआ, गोपाल ने दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ किया। तो देखिएगा सबसे पहले यहाँ से चला, कहाँ चला, दक्षिण की ओर चला, कितना चला है, चालीस मीटर चला, तो चालीस मीटर चल गया है, ठीक है, इस प्रकार से चला गया। वह अपनी बाईं ओर मुड़ा। अब आपको यहाँ से बाईं ओर मुड़ना है, तो बाईं ओर का मतलब हुआ इस साइड में मुड़ेगा, कितना चला, तीस मीटर चला, तो अब चला गया तीस मीटर। और वह शंकर के घर पहुंचा। अब ये पहुंच गया शंकर के घर। पूछा गया वह अपने मूल बिंदु एम से अब किस दिशा में है और कितनी दूरी पर है। अब मूल बिंदु से इस दिशा में, ठीक है, इस दिशा में है, और दूरी ये वाली पूछी गई, ये वाली दूरी कितनी है, ठीक है, ये दूरी पूछी गई, दिशा ये वाली होगी। तो आप बताइएगा दिशा कौन सी होगी, दिशा इस प्रकार से होती है, तो इस वाली का नाम हो जाएगा आपका दक्षिण पूरब, ठीक है, दक्षिण पूर्व दिशा होगी। और देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको दिख रहा है दक्षिण पूर्व, आपको ऑप्शन नंबर बी वाले में आपको दिख रहा है यहाँ पर दक्षिण पूर्व दिशा निकल आए, तो आपको और कुछ निकालने की जरूरत नहीं है। तो इसका मतलब होगा ऑप्शन नंबर बी वाला करेक्ट होगा, पचास मीटर तो अपने आप यहाँ पर हो जाएगा। मान लीजिए कुछ लोग कहते हैं कैसे आएगा, तो उसके लिए है कर्ण बाहु सूत्र होता है अंडर रूट लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर। तो आपको यहाँ पर चालीस का स्क्वायर करना हो जाएगा सोलह सौ, और तीन का स्क्वायर करना है तीन सौ का तो हो जाएगा नौ सौ, और सोलह सौ नौ सौ कितना हुआ अंडर रूट पच्चीस सौ हो जाएगा। अब इसे हल कर देंगे दोस्तों तो आपका निकल के कितना आ जाएगा पचास, तो ऑप्शन नंबर बी वाला राइट होगा इसके लिए। देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, एक निश्चित कूट भाषा में स्टॉर्म्ड को लिखते हैं P U T Q C D L लिखा जाता है, तो उसी कूट भाषा में C O R N E R S को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लिख देना है, देखिए S T O R M E D ये लिखा हुआ था, और इसको लिखा क्या वो भी लिख लीजिए यहाँ पर। इसको लिखते हैं पी यू टी लिखा है क्यू सी डी एल इतना लिखा है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर चेक करना है, देखिए एस से आएंगे टी पर तो क्या करेंगे प्लस का वन करेंगे। इसी प्रकार देखिए टी से आएंगे यू पर तो टी होता है ट्वेंटी पर, यू होता है ट्वेंटी वन, इसका मतलब प्लस का वन क्या है, और यहाँ से आएंगे यहाँ पर तो प्लस का वन कर देंगे। इसी प्रकार दोस्तों यहाँ पर देखिए एम से आए एल पर, इसी प्रकार से ये भी आएंगे यहाँ पर, और इसमें देखिए माइनस का वन करेंगे। कैसे करेंगे, एम तेरह पर होता है, एल बारह पर होता है, माइनस का वन कर दिया है। इसी प्रकार आगे माइनस का वन कर दिया है। बात बचेगी क्यू आर की, तो देखिए दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं यहाँ पर हैं, आर से जब हम आएंगे क्यू पर तो यहाँ पर देखिए आर होता है अठारह पर, क्यू होता है सत्रह पर, इसका मतलब माइनस का वन यहाँ पर कर देंगे। इसी प्रकार से आप आगे देखिए क्या लिखा हुआ है, C O R N E R S इतना लिखा हुआ है। सबसे पहले तो आपको ये वाला करना है इस प्रकार से, और इधर करना है इस प्रकार से, और बीच वाला तो आपको इसे लेना है, ठीक है। तो देखिए आर में एक जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, आर के बाद आता है एस, तो हो जाएगा एस, ओ क्या होता है पी, और देखिए सी होता है डी, तो इस प्रकार से जो है एस पी डी यहाँ पर होगा। एन से एक कम करेंगे तो क्या आ जाएगा, एम के बाद आता है एन, तो यहाँ हो जाएगा एम। आगे देखेंगे देखिए ई वाला उधर जाएगा तो एस वाला इधर आएगा, तो एस से एक गया मतलब कम हो गया, बचा कितना बचेगा यहाँ पर, उन्नीस से एक गया बचेगा अठारह, मतलब आर होगा, आर आ जाएगा यहाँ पर। और आर से भी एक कम करेंगे हो जाएगा क्यू, ई से एक कम करेंगे तो ई से एक कम कर देंगे तो हमारा आएगा डी। तो आपका यहाँ पर आ रहा है S P D M R Q D, S P D M. अब इतना देखेंगे एस पी डी एम देख लेंगे, वही करेक्ट होगा आपके लिए, ठीक है। तो देखिए S P D M, S P D M, देखिए इसमें दिख रहा है आपको है, और देखिए इसमें भी दिख रहा है, और देखिए आगे नहीं दिख रहा आपको है। तो दोस्तों यहाँ पर देखना है आपको है। इसके बाद में अगर देखेंगे तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल लास्ट में डी आपका आ रहा था, ठीक है। अगर आपने सवाल लगाया होगा तो ऑप्शन दोस्तों इसके लिए ए वाला आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर दस को देखिएगा, लिखा हुआ है यदि नीला को सफ़ेद कहा जाए, सफ़ेद को हरा कहा जाए, हरे को लाल कहा जाए, लाल को भूरा कहा जाए और भूरा को काला कहा जाता है, काले को पीला कहा जाए, तो बताइए मनुष्य के रक्त का रंग कैसा होता है। अब आप सभी लोगों को बताना है यहाँ पर कि मनुष्य के रक्त का रंग कैसा होता है। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं कि मनुष्य के रक्त का रंग कैसा होता है, लाल। अब आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि लाल को क्या कहा जाता है, लाल को कहते हैं भूरा। बात को समझिएगा यहाँ पर, तो ऑप्शन बी वाला करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा कि रक्त का रंग कैसा होगा, भूरा हो जाएगा। आगे देखिए ग्यारह नंबर को, ग्यारह नंबर में कहा गया है मोहन बीस मीटर पश्चिम की ओर चला, दाईं ओर मुड़कर तीस मीटर चला, फिर वह दाईं ओर मुड़ा और बीस मीटर चला, अब उसका मुख किस दिशा में, किस दिशा की ओर है। तो आपको यहाँ पर देखना है, फिर से पढ़िए एक बार सवाल को। मोहन बीस मीटर पश्चिम की ओर चला, सबसे पहले तो पश्चिम की ओर चला बीस मीटर, तो इसका मतलब ये हुआ कि मान लीजिए यहाँ पर था, अब पश्चिम की ओर जाएगा, इसका मतलब बीस मीटर इस प्रकार से चला गया है। फिर कह रहा है कि दाईं ओर मुड़कर तीस मीटर चला, इसका मतलब इधर गया कितना गया, तीस मीटर इधर चला गया, और फिर वह दाईं ओर मुड़ा और बीस मीटर चला, तो मतलब इस प्रकार से बीस मीटर और चला गया। पूछा गया है कि अब उसका मुख किस दिशा की ओर है, अब उसका मुख है इस दिशा में, अब ये दिशा कौन सी होती है आप सभी जानते हैं, ये वाली दिशा होती है पूर्व की दिशा, तो पूर्व की है और है, तो ऑप्शन नंबर दोस्तों इसके लिए सी वाला ऑप्शन राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा, जहाँ पर आपके लिए यहाँ पर लिखा हुआ है पूर्व, ठीक है, तो ऑप्शन सी वाला करेक्ट होगा इसके लिए। अब देखिए इसके बाद निर्देश बारह, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या अक्षर ज्ञात कीजिए। अब आपको यहाँ पर देखना है नंबर बारह में और बताना है कि इसके लिए कौन सा ऑप्शन राइट ऑप्शन इसके लिए यहाँ पर होगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा यहाँ पर, तो देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर देखना है, क्या देखना है वो भी आप समझिएगा। लिखा है विकल्पों में से लुप्त संख्या अक्षर ज्ञात कीजिए, लुप्त संख्या अक्षर आपको यहाँ पर बताना है। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर देखना है, देखिएगा आप, ठीक है, नंबर बारह को देखिए क्या लिखा हुआ है, चार दो तीन तीन। अब देखिएगा चार दूनी आठ, आठ तिया चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर, तो इस प्रकार सबकी गुणा करेंगे तो आपका बहत्तर आ गया है।
इसी प्रकार दोस्तों आपको आगे देखना नौ चौक छत्तीस, छत्तीस दूनी कितना होता है बहत्तर, बहत्तर दशमलव कितना सात सौ बीस, तो बिल्कुल सही, दोनों सही हैं। अगले को भी देखिएगा, तीसरे वाले को भी यहाँ पर देखिएगा नौ चौक छत्तीस, ठीक है, और छत्तीस दूनी कितना हुआ, छत्तीस दूनी होता है बहत्तर, और देखिए दोस्तों बहत्तर दशमलव कितना होता है सात सौ बीस, तो ये भी बिल्कुल सही है। यहाँ पर दोस्तों लुप्त संख्या है ही नहीं जो आपको यहाँ बतानी हो, आप सही से देखिएगा यहाँ पर आपको यहाँ पर कोई से भी लुप्त संख्या नहीं दिख रही होगी। दोस्तों इस सवाल में कुछ मिसप्रिंट होगा, ठीक है दोस्तों, वो यहाँ पर देखिएगा यहाँ पर कहीं पर क्वेश्चन मार्क तो लगा ही नहीं है। यहाँ पर पूछा गया था लुप्त संख्या अक्षर ज्ञात करें, तो लुप्त वाला तो यहाँ पर कहीं था ही नहीं जो बताना है, ठीक है, तो ये सवाल तो आपका बेकार है, ठीक है। आगे देखिएगा आप लोग, देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह लिखा हुआ है यदि माइनस का अर्थ प्लस है। दोस्तों यहाँ मिसप्रिंट है, यहाँ पर आप प्लस का मत लगाइए, यहाँ पर आप कर देना है भाग, ठीक है, माइनस का अर्थ भाग है, गुणा का अर्थ है प्लस और लिखा है भाग का अर्थ है गुणा तथा प्लस का अर्थ माइनस है। तो दोस्तों आपको इस सवाल को सॉल्व करना है, तो लिखेंगे हम लोग यहाँ पर देखिए चालीस, फिर देखिए भाग का निशान लगा हुआ है और भाग का अर्थ होता है गुणा, लिखेंगे गुणा बीस, फिर देखेंगे माइनस का लगा हुआ है, माइनस का अर्थ क्या है, माइनस का अर्थ है भाग, लिखेंगे भाग चार हो जाएगा यहाँ पर, प्लस का लगा हुआ है, प्लस का अर्थ होता है माइनस, तो लिखेंगे माइनस का आठ, गुणा लगा है, गुणा का अर्थ होता है प्लस का, लिखेंगे छः, इतना कर देंगे। देखिए यहाँ से करेंगे सबसे पहले भाग करेंगे, ठीक है, आप सभी जानते हैं पहले भाग करते हैं हम लोग, तो भाग करेंगे देखिए कितना आएगा, चार से काटना है बीस को, तो जाएगा चार पंचे बीस, तो ये वाला हट के आप कितना आएगा, यहाँ आपका आ गया पाँच, तो पाँच गुणा कर देनी, ये पाँच चक्कू होता है बीस, तो आपका आ गया दो सौ, दो सौ आ गया यहाँ पर। आगे देखेंगे देखिए माइनस का आठ प्लस का छः सॉल्व करेंगे हो जाएगा माइनस का दो, अब ये आपका आएगा एक सौ अट्ठानवे। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर आपके लिए बी वाला करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक सौ अट्ठानवे, आपको ऑप्शन नंबर बी वाले में दिख रहा है। इसके बाद दोस्तों देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए क्या है, निर्देश एक अनुक्रम दिया गया है जिसमें एक पद लुप्त है, दिए गए विकल्पों में से वह सही विकल्प चुनिए जो अनुक्रम को पूरा करें। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर नोट कर देना है यहाँ पर, ठीक इस प्रकार से आपको नोट कर देना है। यहाँ पर देखिएगा लिख देना है डब्लू, ठीक है, क्या लिखना है W B P S G M O L J. देखिए डब्लू से आएंगे एस पर, एस से आएंगे ओ पर, ओ से आपको आगे जाना है, ठीक है। देखिए डब्लू होता है तेरह पर, एस कितने पर होता है आप सभी को पता होगा। डब्लू जब होता है तेरह पर तो एस कितने पर होता है, तेरह नहीं होता है, डब्लू होता है तेईस पर, ठीक है, तेईस, तेईस पर होता है, एस होता है उन्नीस पर, तो इसका मतलब माइनस का यहाँ किया गया है चार। इसी प्रकार दोस्तों आगे देखिएगा तो एस से आए ओ पर, एस होता है उन्नीस पर, ओ होता है पंद्रह पर, माइनस का चार कर दिया है, तो यहाँ माइनस का चार करेंगे, ओ मतलब पंद्रह, पंद्रह से चार गए ग्यारह, ग्यारह पर क्या होता है के, ठीक है, तो के आएगा नंबर एक पर। देखिए आपको दिखने भी लगा हुआ उत्तर यहाँ पर, देखिए क्या आ गया। अगला भी चेक कर लेंगे। देखिए बी से हम लोग आए जी पर, बी होता है कितने पर होता है, बी होता है दो पर और जी होता है सात पर, इसका मतलब प्लस का पाँच कर दिया है। आगे जाएंगे देखिए जी से गए एल पर, तो यहाँ पर प्लस का पाँच किया है, और एल से आगे जाएंगे तो प्लस का पाँच करेंगे तो बारह पाँच सत्रह, सत्रह होता है क्यू, तो के क्यू, तो क्यू भी आ गया है, तो इसका मतलब हुआ कि ऑप्शन नंबर डी वाला इसके लिए राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन डी वाला इसके लिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आप लोग इस सवाल को भी अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। अगर दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो फिर आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि आज आपने कितना स्कोर भी किया है, ठीक है। लास्ट में आपको बताना है ये ज़रूर, और इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास आपको शेयर भी कर देना है। देखिए इसके बाद प्रश्न नंबर पंद्रह, दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द युग्म ज्ञात कीजिए। अंगूठी, टायर, प्लेट, चूड़ी, जिसे कहते हैं कड़ा। तो इसमें आपको बताना क्या है, लिखा है विषम शब्द युग्म आपको बता देना है यहाँ पर। तो आप लोग देखिएगा यहाँ पर अंगूठी ये गोल होती है, टायर ये भी गोल होता है, प्लेट प्लेट गोल नहीं होती है, चूड़ी चूड़ी भी गोल होती है। तो आपको से पता है कि अंगूठी, टायर, चूड़ी ये सभी कैसी होती हैं, गोल होती हैं। लेकिन प्लेट जो होती है आपकी है ये कैसी होती है, ये थोड़ी मतलब क्या होता है। और दूसरी चीज़ देखिए इनके अंदर जगह होती है, जैसे टायर होता है, चूड़ी होती है, गोल होती है, मतलब अंगूठी होती है, पहनने के काम आती है। टायर जो होता है मतलब साइकिल में पड़ता है, ये भी गोल होता है। लेकिन प्लेट जो होती है आपकी उसमें खाना रखने के लिए होती है, ठीक है। तो वो कैसी होती है आपकी, आपको पता होगा प्लेट जो होती है वो कैसी होती है, अंदर की तरफ खाली जैसी होती है, ठीक है। तो इसी प्रकार से ऑप्शन नंबर सी वाला इसके लिए राइट ऑप्शन यहाँ पर होगा। देखिए सोलह नंबर को अब आप लोग सवाल को अच्छे तरीके से लगाइएगा तभी आप सवाल सॉल्व कर पाएंगे। सोलह में कहा गया है एक वस्तु को इक्कीस हज़ार रुपये में बेचकर एक आदमी को पाँच परसेंट लाभ होता है, पंद्रह परसेंट लाभ पाने के लिए वह उसे कितने में बेचेगा। सबसे पहले है इक्कीस हज़ार में बेचने पर पाँच परसेंट का लाभ हुआ, इसका मतलब हुआ कि एक सौ पाँच परसेंट की वैल्यू आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है, इक्कीस हज़ार रुपये। कितने की वैल्यू, एक सौ पाँच परसेंट की वैल्यू आपको यहाँ पर दे रखी है। काटिएगा यहाँ पर देखिए इक्कीस पंचे हुआ एक सौ पाँच, इक्कीस इक्कन इक्कीस, तो आप कितना हो गया इस प्रकार से इतना हो गया एक हज़ार। पाँच से काटेंगे देखिए पाँच इक्कन पाँच, पाँच दूनी दस, तो हो गया एक परसेंट की वैल्यू आपके निकल के आ गई दो सौ। एक परसेंट की वैल्यू आ गई दो सौ, तो आपको निकालने कितनी है, पंद्रह परसेंट लाभ पाने के लिए। पंद्रह परसेंट लाभ प्राप्त करने के लिए इसका मतलब हो जाएगा हंड्रेड पर होता है फिफ्टीन प्लस, ठीक है। तो पंद्रह कर देंगे हो जाएगा एक सौ पंद्रह। और सभी जानते हैं आप लोग हैं एक परसेंट की वैल्यू आपको दे रखी है दो सौ, तो एक सौ पंद्रह हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू कितनी आएगी, दो सौ से हम लोग यहाँ करेंगे मल्टीप्लाई, तो एक सौ पंद्रह दूनी होगा दो सौ तीस, तो दो सौ तीस और दो जीरो मतलब तेईस थाउजेंड। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर आपके लिए सी वाला यहाँ पर राइट ऑप्शन होएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है तेईस हज़ार, ऑप्शन नंबर सी वाला इसके लिए करेक्ट हुआ। देखिए इसके बाद सोलह के बाद आपके लिए क्वेश्चन नंबर सत्रह लिखा है, यदि दस आदमी या अठारह लड़के एक काम को पंद्रह दिन में पूरा करते हैं तो पंद्रह आदमी और तैंतीस लड़के उसे उससे दोगुना कितने दिन में पूरा कर सकते हैं। तो बात यहाँ पर की गई है, देखिए किसकी बात की गई, दस आदमी या अठारह लड़के, तो मतलब क्या है कि दस आदमी बराबर है अठारह लड़कों के, तो यहाँ पर हो जाएगा दस आदमी मतलब मैन बराबर अठारह बॉय, ठीक इस प्रकार से। तो दोस्तों आपको यहाँ से मान निकाल देना है, तो यहाँ से हो जाएगा पाँच आदमी बराबर दो से काटेंगे दो पंचे दोनों में अठारह, तो हो जाएगा नौ बॉय, इस प्रकार से आपका यहाँ बन जाएगा। आगे आप लोग देखिएगा लिखा हुआ एक काम को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं, एक काम को पंद्रह दिन में, तो इसका मतलब क्या हुआ यहाँ पर, कितना लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए, फिर से पढ़िएगा एक बार। यदि दस आदमी अठारह लड़के एक काम को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं तो पंद्रह आदमी तैंतीस लड़के, तो आपको लिखना है पंद्रह आदमी प्लस तैंतीस लड़के। यहाँ पर तैंतीस लड़कों की बात की गई यहाँ पर है, तो आप देखिए यहाँ पर चेंज कर दीजिएगा। किसी चेंज करेंगे हम लोग यहाँ पर पाँच आदमी की जगह पर नौ लड़के यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। तो ये वाला हटा दीजिए आप लोग यहाँ पर, और देखिए पाँच तिया पंद्रह, तो तीन से गुणा करेंगे नौ तिया होगा सत्ताईस, तो आएगा सत्ताईस प्लस तैंतीस, ठीक है, इतने लड़के हो जाएंगे। तो कितना हो गया है, ये हो जाएगा आपका साठ लड़के, ठीक है। अब बात को समझिएगा, सवाल कैसे लगाएंगे। अब देखिए लिखा हुआ है दस आदमी या अठारह लड़के, तो आप यहाँ से क्या उठाएंगे, लड़के उठाएंगे, ठीक है। तो लिखेंगे अठारह गुणा पंद्रह अपान में कर देंगे एक बराबर, यहाँ पर आपका हो जाएगा कितना हो जाएगा साठ गुणा। अब दोस्तों यहाँ पूछा गया है कितने दिन, तो हम मान लेंगे एक्स दिनों में, अपान में क्या करेंगे दो गुना काम है तो यहाँ पर दो से भाग करेंगे। देखिएगा पंद्रह इक्कन पंद्रह, पंद्रह चक्कू साठ हो जाएगा यहाँ पर, दो इक्कन दो, दो दूनी चार और दो से कट जाएगा दोनों में अठारह, तो आपका आ गया है एक सौ, कितना आ गया आपका यहाँ पर नौ। तो ऑप्शन नंबर देखिएगा सी वाला राइट ऑप्शन इसके लिए हो जाएगा। यहाँ पर आपको रखा है नौ दिन में, ठीक है, तो ऑप्शन सी वाला यहाँ पर करेक्ट होगा इसके लिए। अब देखिए इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर अठारह लिखा है दो पॉइंट एक का whole square into under root zero point zero चार चार एक का मान क्या है। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले देखना है दो पॉइंट एक रखा है, दो पॉइंट एक, इसका स्क्वायर करेंगे हो जाएगा चार सौ इकतालीस और इसके बाद में यहाँ पर लगेगा एक पॉइंट, तो इस प्रकार से आएगा चार पॉइंट चार एक। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए एड रूट लगा हुआ है, इसे हल करेंगे तो ये हो जाएगा आपका पॉइंट इक्कीस, इतना आपका निकल के आ जाएगा। अब आपको यहाँ पर इसकी गुणा कर देनी है, गुणा करेंगे, देखिए गुणा करने के बाद आपका कितना आएगा वो मैं भी आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। इसकी गुणा करेंगे तो आपका आएगा बानवे सौ इकसठ। बात करेंगे यहाँ पर कि पॉइंट कहाँ पर लगाएंगे, तो चार अंक पहले लगाएंगे, तो इसका मतलब यहाँ पर आएगा आपका पॉइंट, तो आएगा बानवे इकसठ। तो ऑप्शन देखिएगा इसके लिए ए वाला राइट ऑप्शन होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है बानवे इकसठ। इसके बाद देखिएगा अट्ठारह के बाद आपके लिए उन्नीस नंबर क्या है, वह सबसे बड़ी संख्या क्या है जो 140, 176, 264 को क्रमशः चार, छः और नौ शेष छोड़कर विभाजित कर सकती है। तो आपको यहाँ पर देखिए लिखना है एक सौ चालीस, एक सौ छिहत्तर, दो सौ चौंसठ, चार, छः, नौ, ये माइनस कर देना यहाँ पर है, तो आपका क्या बचेगा, यहाँ पर बचेगा एक सौ छत्तीस, यहाँ बचेगा एक सौ सत्तर, यहाँ बचेगा देखिए चौदह से नौ गए इतना बचा पाँच और पाँच और दो, इतना बचेगा। फिर से एक बार देखिएगा चौदह से नौ के बचा पाँच, पाँच और कितना बचा दो, इतना आपका यहाँ पर निकल के आ जाएगा। इसके बाद आपको दोस्तों यहाँ पर देखना है कि इसमें कॉमन क्या मिलेगा, क्योंकि पूछा क्या गया था कि वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए, तो आपको यहाँ पर निकालनी है बड़ी संख्या। तो देखिएगा सबसे पहले तो आपको यहाँ पर एक सौ छत्तीस से आपको एक सौ सत्तर में भाग कर देना है यहाँ पर है, तो भाग करेंगे देखिए किस प्रकार से आएगा यहाँ पर एक सौ छत्तीस से एक सौ सत्तर में करेंगे, ठीक है। तो इक्यावन करेंगे हो जाएगा एक सौ छत्तीस, घटाइए कितना बचेगा, दस से छः गया चार, और यहाँ कितना है, यहाँ पर बचा है छः से तीन गया बचा तीन, चौंतीस। अब यहाँ से करेंगे एक सौ छत्तीस में तो देखिए कितना हो जाएगा यहाँ पर, चौंतीस चक्कू चलाएगा पूरा पूरा, ठीक है। चौंतीस चक्कू जाएगा यहाँ पर, चक्कू चलाएगा कितना जाएगा आपका यहाँ पर एक सौ छत्तीस, और आपका यहाँ पर एक कट जाएगा। अब आपका यहाँ बचा है चौंतीस, चौंतीस से भाग कर देंगे आप लोग दो सौ पचपन में, ठीक है। यहाँ पर हम लोग चौंतीस से भाग करेंगे, देखिए चौंतीस से भी इसे काटेंगे तो आपका ये कितनी बार जाएगा, तो यहाँ पर देखिएगा ये वाला, ये आपका जाएगा पहले तो छः बार चलाएगा, देखिए छः चौक चौबीस का चार, हाथ से लगा दो, छः तिया अठारह, अठारह तो कितना हुआ बीस, तो आपका कितना हो रहा है यहाँ पर हो रहा है आपका है दो सौ चार। देखिए गुणा इसकी गलत हो गई है, फिर से एक बार गुणा देखिए यहाँ पर छः चौक चौबीस, चौबीस का कितना हुआ छः चौक चौबीस का चार हासिल लगा दो। अब देखिए छः तिया अठारह, अठारह और दो आपको यहाँ पर देखना है कितना हो रहा है बीस, तो फिर से यहाँ पर गलत हो रहा है। देखिए फिर से एक बार देखिएगा यहाँ पर छः बार नहीं जाएगा ये, ये सात बार ले जाके देखेंगे हम लोग, ठीक है। सात से देखिए सात चौक अट्ठाईस का कितना हुआ आठ, हासिल लगा दो, सात यहाँ इक्कीस तो कितना हुआ तेईस, घटाइए यहाँ कितना बचेगा पंद्रह से आठ क्या बचेगा सात, और यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ बचेगा आपका यहाँ पर एक, तो बचे सत्रह। अब आपने सत्रह से भाग करना है चौंतीस में, तो जाएगा सत्रह दूनी चौंतीस, तो आपका निकल के आएगा सत्रह। तो बड़ी से बड़ी संख्या कितनी होगी सत्रह। आप लोग अपनी कॉपी पर सवाल को लगाइएगा तभी आपके अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा सत्रह वाला, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर बीस लिखा हुआ है, एक पुस्तक विक्रेता पुस्तक को दस परसेंट कटौती पर बेचकर आठ परसेंट लाभ कमाता है, क्रय मूल्य का अंकित मूल्य के साथ अनुपात कितना है। तो देखिए मार्क प्राइस माने होता है अंकित मूल्य और कॉस्ट प्राइस होता है क्या होता है क्रय मूल्य। तो देखना है आपको यहाँ पर कि सबसे पहले दस परसेंट कटौती करता है किस पर, मार्क प्राइस पर। तो देखेंगे एम पी इंटू सौ से दस क्या कितना बचेगा नब्बे परसेंट होगा, नब्बे बटा सौ, और बराबर किससे होगा, ये बराबर होगा सी पी के आठ परसेंट लाभ कमाता है। बात समझिएगा, सी पी पर होता है हमेशा लाभ, किस पर होता है सी पी पर होता है, तो जाएगा एक सौ आठ बटा सौ। अब आगे देखिए यहाँ पर आगे क्या करेंगे, सौ से हम लोग यहाँ पर सौ काट देंगे, अठारह देखेंगे अठारह छंगा अच्छा होता है, अठारह पंच होता है नब्बे, तो जाएगा देखिए एम पी अपान सी पी बराबर कितना होगा आपका छः अपान पाँच। ऑप्शन देखेंगे इसके लिए तो आपका डी वाला ऑप्शन राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा छः अनुपात पाँच, ठीक है। पूछा क्या गया था, लिखा है क्रय मूल्य का अंकित मूल्य के साथ क्या है, तो क्रय मूल्य का, तो क्रय मूल्य तो रहेगा ऊपर, तो जाएगा पाँच बटा छः, तो ये वाला ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा और डी वाला गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी राइट होगा इसके लिए। अब देखिए इसके बाद में आपके लिए बाईस नंबर क्वेश्चन क्या है, ठीक है, तो उसे पढ़िएगा यहाँ पर देखिएगा बीस के बाद देखिए दोस्तों इक्कीस नंबर मिसप्रिंट होगा यहाँ पर है, और देखिए बाईस आपके लिए आ गया यहाँ पर। देखिए कुछ धनराशि ए और बी में दो अनुपात एक पाँच के अनुपात में बांटी गई है, तो उसका मतलब होगा ए अनुपात बी बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पर दो अनुपात पाँच। यदि ए को सौ रुपये मिले तो बी को मिलने वाली राशि क्या है, तो देखिए ए को मिले हैं सौ रुपये, ठीक है, और इसकी वैल्यू कितनी है, ए की वैल्यू है यहाँ पर दो, तो सौ की वैल्यू है दो, तो दो एकम दो, दो से आएगा पचास बार, ठीक है, तो एक की वैल्यू आएगी पचास। पूछा गया बी को मिलने वाली राशि कितनी है, तो बी को मिलने वाली पाँच, पाँच की वैल्यू पूछी गई तो हो जाएगा पाँच गुणा पचास, तो हो जाएगा ढाई सौ रुपये, ठीक है। तो ऑप्शन देखेंगे इसके लिए सी वाला ऑप्शन राइट ऑप्शन होगा, ठीक है, ढाई सौ रुपये ऑप्शन नंबर सी वाला में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपके लिए है। अब देखिए आपके लिए जीके के क्वेश्चन है यहाँ पर तेईस नंबर, फल को पकाने वाला हार्मोन कौन सा है। अब आपको यहाँ पर बताना है फल को पकाने के लिए किस हार्मोन का उपयोग करते हैं हम लोग, तो इसके लिए करते हैं हम लोग एथिलीन का, तो ऑप्शन नंबर सी वाला इसके लिए करेक्ट होगा, एथिलीन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन चौबीस नंबर, कंप्यूटर में उपयोग आने वाली आईसी चिप किससे बनी होती है, तो ये किससे बनी होती है, सिलिकॉन से बनी होती है, तो ऑप्शन बी वाला राइट होगा यहाँ पर। जिसके बाद देखिएगा पच्चीस नंबर क्या लिखा है, भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन है, तो प्रथम विधि अधिकारी की बात की गई है तो ये होगा महान्यायवादी, ऑप्शन सी वाला राइट हुआ इसके लिए, ऑप्शन नंबर सी। छब्बीस नंबर देखिए लिखा हुआ है डियोगो गर्शिया कहाँ पर स्थित है, तो ये कहाँ पर स्थित है, हिंद महासागर में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर बी वाला राइट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा हिंद महासागर, ऑप्शन बी करेक्ट हुआ। सत्ताईस नंबर देखिए, टेलीविज़न की खोज किसने की थी, टेलीविज़न की खोज किसने की थी, तो की थी जे एल बेयर्ड ने, तो ऑप्शन बी वाला राइट ऑप्शन होगा जे एल बेयर्ड। अट्ठाईस देखिए क्या लिखा हुआ है, फिरोज शाह तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफ़ा क्या था, तो ये क्या था, एक खैराती अस्पताल, ठीक है, तो ऑप्शन बी वाला राइट ऑप्शन होगा, एक खैराती अस्पताल था। इसके बाद देखिए उनतीस नंबर क्या लिखा हुआ है, मुख्य बैंक को चौदह का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था, ठीक है, तो किस सन में हुआ था आपसे यहाँ पर ये पूछा गया है, तो ये कब हुआ था, इसके लिए करेक्ट होगा ऑप्शन बी वाला उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था, और इसकी तिथि कौन सी, सत्रह जुलाई, ठीक है, याद करिएगा सत्रह जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। और देखिए आपका लास्ट क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, बीटा ब्लॉकर एक औषधि है, यह किससे बचाने हेतु प्रयोग में लाई जाती है, तो ये किससे बचाने हेतु लाई जाती है, हृदयाघात से, ठीक है, तो ऑप्शन ए वाला करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा।